नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं फोर्थ ऑफ जून 2024 के बारे में। 4 जून 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आप आज के इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। आज अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए थोड़ा सा स्ट्रगलिंग ईयर रहेगा। आने वाले साल में बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत के मुताबिक अच्छे परिणाम मिलने में आपको कहीं ना कहीं थोड़ा समय का वेट ज़रूर करना पड़ेगा। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। डीमोटिवेट नहीं होना है, फ्रस्ट्रेट नहीं होना है, मेहनत बहुत ज़्यादा करनी है और अपने काम को लेकर के आगे ज़रूर बढ़ना है। रिलेशनशिप को लेकर के बहुत ज़्यादा सावधानी रखने की ज़रूरत है। आने वाले साल में आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इस तरह के योग बहुत ज़्यादा क्लियर दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर आज का दिन कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए बहुत अच्छा रहेगा। राशियों में यहाँ पर बात करें तो आज का दिन जो रहेगा मेष राशि, कर्क राशि, सिंह राशि और मीन राशि के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। नंबर्स में बात करें तो नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 और नंबर 5 के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा समय दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में देखा जाए तो अल्फाबेट्स में B, H, I, M, L, R, U और वाई आप सभी के लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर आपके लिए बेहद खास रहेगा, क्योंकि आज के दिन में जो एंजल नंबर रहेगा ये आपके माइंड को बैलेंस करेगा, आपके एनर्जी को बैलेंस करेगा और आपके लिए पूरा दिन स्टेबल बनाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा, क्योंकि आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल दिन काउंट होता है। नोट कर लीजिए पहले आज का एंजल नंबर 41450, 41450। अब बहुत सारे लोग ये कह सकते हैं कि सर जीरो का यहां पर मतलब क्या है। बाद में मतलब शायद आपको खुद ब खुद पता चल जाए जब आप इस एंजल नंबर को रिकॉल करेंगे। जीरो की अपनी एक वैल्यू होती है और आज दो तीन चीजें इस नंबर के साथ आपकी कनेक्ट करेंगी। पहली चीज, आपका पॉजिटिव एटीट्यूड कनेक्ट होगा।
दूसरी चीज, आपका अग्रेशन आज दूर होता हुआ नजर आएगा या अनसर्टेनिटी फ्रॉम द माइंड आपकी दूर होते हुए नजर आएगी। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, आज के दिन में क्लियरिटी ऑफ थॉट्स आपको देखने को मिलेंगे and the four and the most important thing, नकारात्मक चीजें आपसे दूर रहेंगी। इस वजह से आज जब भी आप वो जीरो प्रोनाउंस करें तो मेक श्योर कि आप अपनी नेगेटिविटी को दूर कर रहे हैं, ये थॉट अपने मन में जरूर रखिएगा। उम्मीद करूंगा कि ये एंजल नंबर आज का आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छे परिणाम लेकर के आता हुआ नजर आएगा। अब बात करते हैं आज के दिन में कौन सा अफर्मेशन आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा है। आज का अफर्मेशन भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, जो कि स्पेसिफिकली काम करेगा नेगेटिविटी को दूर करने में और आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी की तरफ लेकर के जाने में। बहुत सिंपल है, आपको बस इतना सा बोलना है, I am doing right things in my life, I am doing right things in my life. और जब आप राइट थिंग्स की बात कर रहे हैं, इट मीन्स कि आप अच्छी चीज़ें करने के बारे में सोच रहे हैं और अच्छी चीज़ें करने की कोशिश भी कर रहे हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा। जितना आप अच्छा करते हुए चलेंगे उतने ही अच्छे परिणाम आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो इसीलिए उम्मीद करता हूं कि आप आज के दिन में अच्छी चीज़ें करेंगे और आज के दिन से आने वाले समय में भी अच्छी चीज़ें ही करते हुए नजर आएंगे। गोल्डन विश टाइम की यहाँ पर बात कर ली जाए तो आज के दिन का जो महत्वपूर्ण समय रहेगा ये आपका समय रहेगा दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के चार बजकर तीस मिनट का समय जो है ये आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट समय रहेगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा समय रहेगा। इस समय में आप कोई भी कार्य कर लें, आपको अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में कलर कॉम्बिनेशंस की बात करें तो आज व्हाइट कलर आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर है। आज के दिन में व्हाइट कलर पहन करके कहीं पर भी जाएं आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। लाइट ब्लू कलर और व्हाइट का कॉम्बिनेशन अगर आप पहनते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, इससे भी आपको अच्छे रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेंगे। वैदिक उपाय क्या करने हैं और आज का दिन क्या कुछ लेकर के आ रहा है, इसके आप नोट्स ज़रूर बना लीजिए। तीन महत्वपूर्ण चीज़ें आज के दिन में बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है। The first and the most important thing, वाणी पर नियंत्रण रखना है। वाणी आज आपकी रिलेशनशिप को खराब कर सकती है, इस तरह के योग बनते हैं। खासकर पूरे दिन में अगर मैं बात करूं तो बारह बजकर पच्चीस मिनट से लेकर के ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव से शाम को चार बजे तक का जो समय रहेगा, इसमें आप अपने रिलेशनशिप को मेंटेन करके चलिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज, गाड़ी चलाते समय थोड़ी सी सावधानी जरूर रखिएगा। विशेषकर शाम को सात बजकर तीस मिनट से लेकर के नौ बजे तक का जो समय रहेगा, इस समय के दौरान में गाड़ी चलाते समय थोड़ी सी सावधानी जरूर रखें।
एंड तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आज के दिन में बड़ा पैसा कहीं पर भी ना लगाएं, शेयर मार्केट से थोड़ी सी दूरी बना के रखिएगा तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। उम्मीद करता हूं कि ये समय जब आप इस अकॉर्डिंग निकालेंगे तो आपका दिन भी अच्छे डायरेक्शन में जाता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा सबसे मिलजुल कर के रहें, कॉन्टैक्ट अच्छे बनाने की कोशिश करें और आज के दिन में परिवार के साथ थोड़ा सा समय ज़रूर बिताइएगा, इससे भी आपको अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिलेंगे। अपने दिन को बेहतरीन बनाने के लिए आज के दिन में चांदी का प्रयोग ज़रूर करिएगा। चांदी अपने साथ में रख लीजिए, रात को सोते समय पिल्लो के नीचे रख करके सो जाइए। चांदी की ग्लास में पानी पी लीजिए या पानी में चांदी मिला लीजिए और पूरे दिन उस पानी का सेवन करिएगा, यह आपके लिए अच्छा रहेगा। आज के दिन में आप सभी को एक और अच्छा उपाय बताता हूं जो अगर आप कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा। सुबह सुबह जिस पानी से स्नान करते हैं उस पानी से स्नान करते समय कच्चा दूध, रॉ मिल्क जो आता है वो आप उसमें मिला लें पानी के अंदर और उस पानी से स्नान कर लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और नहाने के तुरंत पश्चात हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए तो इससे आपको बहुत बहुत अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में किसी विशेष कार्य से जब भी बाहर जाते हैं तो दूध का टीका माथे पर लगा करके ही जाइएगा, इससे भी आपका काम आसानी से बनता हुआ नजर आएगा और आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं रहेगी। आज पूरे दिन में अगर कभी भी कोई भी व्यक्ति आपसे पानी पीने के लिए कुछ मांग ले या पीने के लिए पानी हो गया, कोई जूस हो गया आपसे मांग ले और खाने के लिए कुछ मांग ले, तो मैं आपको कहूँगा कि या तो आपसे कुछ पिलाएं या आप कुछ खिलाएं। अच्छी चीज़ें, नॉनवेज और उनकी बातें नहीं कर रहा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अच्छी चीज़ें, अगर आपसे कोई आगे रह करके कुछ मांगता है खाने के लिए या पीने के लिए, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आज जो भी आता है पर्सन उसे कुछ भी, चाहे वो दो रुपये का हो चाहे पाँच रुपये का हो, जितना आपकी श्रद्धा हो आप किसी को कुछ खिला दें या पिला दें तो वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओवरऑल दिन बहुत अच्छा है, दिन की एनर्जीज थोड़ी सी फ्लक्चुएशन वाली है बट स्टेबल रहेंगी, कोई ज़्यादा दिक्कत ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी। और आप सभी अगर थोड़ा सा बैलेंस रहेंगे तो ये दिन आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छा होता हुआ नजर आएगा। अपने पैर पे कुल्हाड़ी नहीं मारनी है और इस दिन को और अच्छा बनाने की कोशिश ज़रूर करनी है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी इस दिन को और अच्छा बनाएंगे और अपने आप को रिलैक्स रखने की हर संभव कोशिश ज़रूर करेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।